CSIR की आंसर की आ गई है। एक तरफ तो खुशखबरी की बात है, दूसरी तरफ कुछ बच्चों में ये बेचैनी और परेशानी का सबब बना हुआ है। हो भी क्यों ना हो दोस्तों, जहां एक एक्सपेक्ट ज़्यादा थी वहीं एक्सपेक्टेशंस ज़्यादा थी, वहीं स्कोर कम आया है और कुछ को ज़्यादा आने के कारण बेचैनी हो रही है, उल्टा मामला है। चलिए, काफ़ी सारे बच्चे कल से हमें फ़ोन कर रहे हैं, दुखी हैं, बेचैन हैं, परेशान हैं और ये कह रहे हैं कि सर क्या होगा, क्या रहने वाली है Cut Off, क्या हो सकता है फाइनल जो स्कोर, सेफ स्कोर कितना मान के चलें। तो लगभग 25-30 बच्चों से बात करने के बाद, चूंकि Galaxy Axis Coaching Point पर ऑनलाइन और ऑफलाइन सैकड़ों बच्चे पढ़ रहे हैं, तो सभी के बार बार फोन आ रहे हैं, कलेक्टिवली फोन आ रहे हैं कि सर फाइनल Cut Off या सेफ स्कोर एक बार बता दो क्या हो सकता है। देखो भाई, हमें कोई अंदर की बात तो पता नहीं होती, लेकिन हम भी एक एनालिसिस करके, एक विश्लेषण करके कुछ बातचीत जुटाते हैं आप लोगों से बात करके ही। और जो बातचीत के दौरान जो एक निष्कर्ष निकल के आया स्टूडेंट से बात करने के बावजूद ही, वो स्कोर मैं आपको दिखा रहा हूं कि वो क्या हो सकता है। देखो, जो हमारी अलग अलग कैटेगरीज हैं उसमें पेपर वन और टू में आपको पता ही है, ये बात तो हम कर ही चुके हैं कि इतने में से स्कोर आना है। अब यहां पर आप देखें जो अनरिजर्व्ड यानी जो जनरल कैटेगरीज हैं, जिसमें आपका जो स्कोर आने की जो संभावना है वो 235 और इससे ऊपर अगर मैं बात करूं तो ज्यादा से ज्यादा जो स्कोर हो सकता है, जो संभावना है, जो बच्चों ने संभावना हमें बताई है, वो 250 मान के चल सकते हैं मैक्सिमम। वैसे मैं आपको बताऊं कि ये ज्यादा से ज्यादा हम बता रहे हैं, जिन बच्चों के यहां पर इतना स्कोर है उनको तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। अब उसके बाद की कैटेगरी की बात करें, आप देख रहे हैं ओबीसी हमेशा कुछ अंक रहता है, लगभग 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 तीन से चार परसेंट <coughs> के आसपास कम स्कोर हमेशा रहता है। दूसरी तरफ एवीएस का, ईडब्ल्यूएस, मैं ईवीएस बोल गया था गलती से, ईडब्ल्यूएस का जो है ओबीसी और ईडब्ल्यूएस का इक्वल सा स्कोर रहता है, एक दो मार्क ऊपर रहेगा। अब बात करते हैं एससी। एससी की अगर मैं बात करूं तो लगभग लगभग एससी का जो स्कोर है वो बारह से <coughs> पंद्रह परसेंट, बारह से पंद्रह परसेंट जो है जनरल से कम रहता है, दस से पंद्रह परसेंट के बीच में मान के चलना हमेशा। और सबसे कम तो आपको पता ही है कि जो ट्राइब्स है उसका रहता है वो लगभग ट्वेंटी परसेंट के आसपास कम रहता है जनरल से हमेशा हर एग्जाम में। जो पिछले कुछ एग्जाम्स का जो ट्रेंड है वो मैं आपके सामने एक विश्लेषण करके बता रहा हूं। तो जिन बच्चों का 235 है और उससे ऊपर स्कोर है उनको तैयारी कर देनी चाहिए डिस्क्रिप्टिव एग्जाम की और सीपीटी की या फिर इंटरव्यू की। देखो, अब मैं आपको एक छोटा सा विश्लेषण बता रहा हूं यहां पर, जो हम पिछले कुछ एग्जाम से हम एक एनालिसिस करते आ रहे हैं बच्चों के साथ। एक कुछ दिन पहले ही एक केवीएस का एग्जाम हुआ था टीचिंग का, जिसमें PRT, TGT, PGT, work experience और लाइब्रेरियन, ये कुछ कैटेगरी में हमारे पास स्टूडेंट इंटरव्यू की तैयारी करने के लिए आए। 180 नंबर का पेपर होता है, इसमें कुछ बच्चों के 170 तक नंबर आए और कुछ बच्चों के 141 या 142 तक आए, जो Cut Off के लगभग आसपास थे। अब आप एक बात तो जानते ही हैं, जो बच्चा 180 में से 170 के आसपास का मार्क्स जुटाए बैठा है वो जेन्युइन नहीं है, वो कहीं ना कहीं उसका कंप्यूटर अपने आप ही चल पड़ा, प्रकृति का उसके ऊपर खास वरदान हो गया एकदम से। और जो बच्चा मेहनत करके गया उसका ये स्कोर रहा। अब इंटरव्यूअर जो कि 60 मार्क्स का एक साक्षात्कार होना है और एक इंटरव्यू होना है, अब सरकार क्या कर रही है, उसको पता चल चुका है कि एग्जाम में कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत धांधली होने लग गई है। उसने एक पॉइंट <coughs> अपने हाथ में रख लिया है। जैसे केवीएस में इंटरव्यू अपने हाथ में था 60 मार्क्स का, यहां पर वो डिस्क्वालीफाई भी कर सकते हैं, ये भी खास बात है। और ऐसे ही जो CSIR है SO ASO, उसमें भी एक तरफ SO में उसने क्या रखा हुआ है, इंटरव्यू रखा हुआ है, ASO में क्या रखा हुआ है, डिस्क्रिप्टिव रखा हुआ है और सीपीटी रखा हुआ है। सीपीटी फिर भी सब लोग कर लेंगे, क्वालिफाइंग इन नेचर है लगभग, यानी 35-40 नंबर सब ले लेंगे 100 में से। अब बात करते हैं, इसकी बात बीच में अधूरी रह गई थी कि इंटरव्यू में 60 में से जब इंटरव्यूअर के सामने कैंडिडेट बैठता है, अब आप हैरान हो जाओगे ये बात जानकर, ये खुद हम लोगों ने एक्सपीरियंस किया है कि 170 वाला कैंडिडेट रह गया और ये वाला कैंडिडेट सिलेक्ट हो गया सेम पोस्ट पे। कारण ये था कि इंटरव्यूअर ने यहां पर उसको, उसको क्या दे दी, स्माइली दे दी कि जा बेटा जी ले अपनी जिंदगी, नौकरी तेरी हुई, जो गलत तरीके से तैयारी करके आया है और जिसने मेहनत नहीं की। अब मजेदार बात यह है कि कुछ बच्चे ऐसे भी हैं यहां पर जो मेहनती होते हैं, जो अपना पिछला जो इतिहास है उसको बदल देते हैं एकदम से। तो अब अगर आप सच में चाहते हो कि ये नौकरी आपकी हो जाए, तो आपका जो आने वाला एग्जाम है, जो एग्जाम है डिस्क्रिप्टिव, ये निर्धारित करेगा, ये 150 मार्क्स आपके निर्धारित करेंगे आपकी नौकरी। ये मत मान लेना कि आपने 300 नंबर जुटा लिए हैं 350 में से, और मैं तो 50 नंबर भी, अगर मुझे 40 नंबर भी आगे, 25 नंबर भी आगे मेरा सिलेक्शन हो जाएगा। आप डिस्क्वालीफाई भी हो सकते हैं अगर आप इस एग्जाम में ईमानदार नहीं होते, मौलिक नहीं होते, ओरिजिनल नहीं होते, और आप वो लेवल जो डिजायर्ड है, जो रिक्वायर्ड है, जो इच्छुक है, उसको टच नहीं करते लिखते दौरान। दोस्तों इतना आसान नहीं है, एक ऑफिसर लेवल की भर्ती है, आपकी भाषा शैली बचकानी नहीं होनी चाहिए। वहां पर कोई फीस माफी का पत्र नहीं आने वाला, वहां पर कोई तीज त्योहार, दिवाली, दशहरा, होली, ईद नहीं आने वाले। वहां पर विश्लेषणात्मक निबंध और पत्र पूछे जाने वाले हैं। वहां पर आपका भाषा कौशल की परीक्षा होने वाली है। आपको ध्यान देना है, आपको ढूंढना है एक ऐसा संस्थान जो आपको एक अधिकारी के लेवल की तैयारी करवाए, और इस काम के लिए Galaxy Axis Coaching Point अपने आप को सर्वोत्तम आंकता है। आप नहीं, हम नहीं, आप आंकते हैं, क्योंकि अब से पहले हम ढेरों इस तरह के एग्जाम कंडक्ट कर चुके हैं, उनकी तैयारी कंडक्ट कर चुके हैं, करवा चुके हैं और सिलेक्शन दे चुके हैं। दोस्तों Galaxy Axis Coaching Point पर दोनों ही भाषाओं में, हिंदी में भी और आपका इंग्लिश में भी, दोनों ही भाषाओं में ये एग्जाम तैयारी करवाई जा रही है डिस्क्रिप्टिव एग्जाम की। और मजेदार बात यह है कि ये ऑनलाइन भी है और ऑफलाइन भी है। ये ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से करवाया जा रहा है। अगर आपको तैयारी करनी है तो आप सीधे अपना बिस्तरा पैक करके Galaxy Axis coaching point map पे डालिए सोनीपत, आपको सीधा हमारे दरवाजे पर आपकी गाड़ी रुकती है और हम आपका खैर मकदम करने के लिए, आपका welcome करने के लिए, आपका स्वागत करने के लिए तैयार है। और हम आपका इस युद्ध में, इस बेरोजगारी के युद्ध में कंधे से कंधा मिलाकर लड़ने के लिए तैयार बैठे हैं अपने अस्त्र शस्त्रों के साथ। हमारी पूरी टीम जो अनुभवी तो है ही है, साथ के साथ प्रतिबद्ध भी है आपके एग्जाम को अंतिम छोर तक पहुंचाने के लिए। चलिए दोस्तों, आपका इंतजार रहेगा Galaxy Axis Coaching Point. ज्यादा जानकारी आपको यहां मिल रही है, ये रही यहां पर। हमारा पता रहेगा सुभाष चौक सोनीपत, फोन नंबर आपके सामने है, मैप पे डालते ही सीधा हमारे दरवाजे तक आपको मोबाइल पहुंचा देता है। तब तक के लिए आप जुड़े रहिएगा Galaxy Axis Coaching Point के यूट्यूब चैनल से और एप्लीकेशन से। वहां से हम रोजाना कुछ न कुछ नई जानकारी आप तक जुटाते रहते हैं। नमस्कार।